नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। मैं आलोक शुक्ला आज आपके लिए बहुत ही ज़रूरी सूचना लेके आया हूँ। इस आ, समय में जिसका आपको सबसे ज़्यादा इंतजार होता है वो बात मैं आपको बताने यहाँ पे आया हूँ। पीछे जो मेरे पेज लगा हुआ है वो UPPCL के एक नए विज्ञप्ति का, एक नए भर्ती का लगा हुआ है जो 1033 पदों के लिए है। और सबसे अच्छी बात मैं बता दूं कि ये किसके लिए सबसे ज़्यादा फायदेमंद है, बाकी मैं सारी डिटेल्स इसमें दूंगा। और यदि आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, क्योंकि अब UPPCL के इस भर्ती के लिए बहुत ही जबरदस्त तैयारी कराई जाएगी Pariksha Plus से। बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स, किताबें सब कुछ आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। सारी सामग्री और सब कुछ कितना बेहतर तरीके से और इसमें क्या-क्या जरूरी है सब कुछ बताया जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको सारे अपडेट्स मिलते रहें। तो ये जो भर्ती है आपकी UPPCL में, आपका Uttar Pradesh power corporation limited के समूह गाहकी कार्यकारी सहायक एग्जीक्यूटिव जो असिस्टेंट होते हैं उनकी भर्ती है। ये देखा जाए तो वह दो तीन साल में कहीं देखने को मिलती है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस बार जो पद हैं वो बहुत अच्छे हैं। 416 आपके अनारक्षित हैं, ईडब्ल्यूएस के 103 हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग 278 है और अनुसूचित जाति आपके 216 है और अनुसूचित जनजाति जो है वो आपकी 20 है। यानी टोटल अगर देखा जाए तो टोटल 1033 पद इस बार आए हैं और बहुत अच्छा पद है। सबसे बड़ी बात इसमें दो तीन चार जानकारी आपको जानने के लिए बहुत ज्यादा जरूरत है कि सब इसका फॉर्म कब से भरा जाना है, ELIGIBILITY क्या होना चाहिए, एज क्या होना चाहिए और सबसे बड़ी बात है कि पाठ्यक्रम आपका क्या है और कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सारी जानकारी मैं आपको एक एक करके देने वाला हूं। सबसे पहले तो मैं बता दूं कि जो इसकी ELIGIBILITY है, ठीक, ELIGIBILITY जो इसकी है उसमें आपको सिंपल ग्रेजुएशन मांगा है। सिंपल ग्रेजुएशन मतलब सारे के सारे बच्चे जो स्नातक के डिग्री लिए हुए हैं वो सारे ही अप्लाई कर सकते हैं। स्पेशल बस इतना है इसमें मैं आपको बता दूं कि आपका जो प्रश्न पत्र होगा, जो एग्जाम होगा वो दो पार्ट में होगा। एक पार्ट आपका क्या होगा, कंप्यूटर का होगा जो नेसेसरी है, जिसमें पास करना नेसेसरी है, 20 अंक लाना नेसेसरी है। यहां पे अगर आप देखो कंप्यूटर के ज्ञान का प्रथम भाग, इस परीक्षा में कम से कम 20 अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, ये साफ-साफ लिखा है। तो मैं आपको थोड़ा सा यहां पे बता देता हूं कि है क्या एक्चुअली। हाँ देखो, अगर इसमें देखा जाए तो जो टोटल ELIGIBILITY है मतलब दो पार्ट में होगा, मैं यहीं पे लिख दे रहा हूं पार्ट वन और पार्ट टू में। पार्ट वन में क्या है इस चीज को देखें, पार्ट वन में आपका कंप्यूटर बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है, और पार्ट टू जो है उसमें आपका चार सब्जेक्ट आएंगे। चारों सब्जेक्ट क्या है वो भी आप बहुत इत्मीनान से देख लो। यहाँ पे क्या क्या है, सामान्य अध्ययन के 25 क्वेश्चन होंगे, 25 नंबर का होगा, ठीक है। उसके बाद आपका तार्किक ज्ञान 45 क्वेश्चन होंगे, 45 नंबर का होगा। फिर आपका सामान्य हिंदी जो इंटरमीडिएट है ये आपका 55 नंबर का होगा, 55 क्वेश्चन होंगे। और उसके बाद आपका सामान्य अंग्रेजी 55 का है, ये भी आपका 55 होगा। मतलब चार पार्ट आपसे पूछे जा रहे हैं, एक आपका सामान्य अध्ययन, फिर रीजनिंग पूछा जा रहा है और उसके बाद आपका यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी दोनों पचपन पचपन, तो पचपन पचपन पैंतालीस और पच्चीस। जीएस का रोल थोड़ा सा कम है, इंग्लिश और हिंदी का रोल यहाँ पे ज्यादा है, और रीजनिंग का देखा जाए तो वो भी पैंतालीस है। लेकिन ये पार्ट टू है, ये क्या है, ये पार्ट टू है। पार्ट वन की बात करें तो पार्ट वन में कंप्यूटर होगा और कंप्यूटर में आपके टोटल पचास क्वेश्चन होंगे। यहां पे मैं लिख दे रहा हूं कंप्यूटर के आपके टोटल कितने होंगे, पचास क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। निगेटिव जो होगा वो 0.25 होगा, लेकिन उस 50 क्वेश्चन में 20 नंबर आपके लिए, 20 आउट ऑफ 50 आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर आप 20 नंबर से कम पाए तो आपकी ये सेकंड पार्ट की कॉपी चेक ही नहीं होगी। इस दो के बाद, लिखित परीक्षा के बाद आपका तीसरा जो होगा वो आपका टंकण परीक्षा होगा, यानी कि जो टाइपिंग होगी। टाइपिंग का जो फॉन्ट है वो क्या है, टाइपिंग फॉन्ट में आपको बता दूं कृतदेव है, ठीक है ना, कृतदेव फॉन्ट पे टाइपिंग होने वाली है। और दूसरी बात मैं आपको ये बता दूं कि जो हिंदी का वर्ड है वो 30 वर्ड पर मिनट है, ये हिंदी में चाहिए, और 35 वर्ड पर मिनट आपका किस में चाहिए, इंग्लिश में चाहिए। 35 वर्ड पर मिनट आपका इंग्लिश में टाइपिंग जरूरी है। फॉन्ट आपका हिंदी वाले के लिए कृतदेव है, ये भी आपके लिए नेसेसरी है। बाकी आपकी जो मेरिट बनेगी वो मेरिट आपकी केवल इस पार्ट पे बनेगी, 180 को नंबर आपका यहाँ पे होगा और 20 नंबर आपका टाइपिंग पे होगा, ठीक है ना। अगर आप टाइपिंग इतना कर ले जाते हो तो आपको फुल में आ, मिलेगा, 20 में 20 मिलेगा, और अगर आप नहीं कर पाते हो तो आपको जीरो मिलेगा और आप अनुत्तीर्ण हो जाओगे, यानी आप आगे ही नहीं बढ़ पाओगे। तो ये 20 नंबर कायदे से केवल दिया गया है, बट ये भी कहीं ना कहीं क्वालिफाइंग नेचर का है, इसका कोई मार्किंग प्रोसीजर टाइपिंग का नहीं बताया गया है। अगर आप टाइपिंग कर ले जाते हो तो 20 मिनट, नहीं कर पाते हो तो आपका जीरो नंबर हो जाएगा, आप क्या हो जाओगे, अनुत्तीर्ण हो जाओगे। तो टोटल आपके 200 नंबर में मेरिट बननी है। अल्टीमेटली जो आपका वेटेज बना रहा है वो केवल यही चार पार्ट बना रहा है, और कंप्यूटर जब आप पास करोगे तभी आप इस पार्ट के भी कॉपी चेक हो जाएगी, मतलब कंप्यूटर भी आपके लिए उतना ही ज्यादा जरूरत है। कंप्यूटर के क्वेश्चंस कितने कैसे होंगे वो आपके ट्रिपल सी के जैसे आपका syllabus होता है उसके आधार पे पूछा जाएगा, साफ साफ इसमें विज्ञप्ति में लिखा हुआ है। जो आपकी एज होनी चाहिए, मैं आपको यहाँ पे एज बता दूं, हाँ तो एज आप लोग इतना समझ लो कि 21 से 40 जो आपका है वो 21 से 40 आपका एज होगा। जो मैं मेन मेन चीज लिख दे रहा हूं, एज 21 वर्ष से लेके 40 वर्ष तक के आयु वाले बच्चे कर सकते हैं। जो आपके एजुकेशन ELIGIBILITY है, एजुकेशन ELIGIBILITY जो होना चाहिए वो आपका क्या होना चाहिए, सिंपल आपका स्नातक होना चाहिए, ठीक, सिंपल आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, और आपका तीन पार्ट में मैं आपको बता दिया। तो सबसे ज्यादा जानकारी वाली बात यह है कि अब जब आपके फॉर्म आ गए हैं तो अब आप जाके इसके फॉर्म आज से ही तीन तारीख से अप्लाई हैं। और जरूरी बात यह है कि जो आपका एग्जाम है वो आपका अक्टूबर के अक्टूबर के सेकेंड वीक में हो जाएगा। तो बहुत कम समय मिल रहा है, इसको आप दिमाग में रखना। अभी आप अगस्त में फॉर्म भरोगे, फॉर्म भरते ही आपको 20 दिन लग जाएंगे, तो अगस्त सितंबर केवल दो महीने मिलना है, मतलब आपके पास मुश्किल से 70 दिन मिलने हैं। तो 70 दिन में आपको इंग्लिश भी तैयार करना है, आपको हिंदी भी तैयार करना है, आपको जीएस भी तैयार करना है, कंप्यूटर भी तैयार करना है और आपको रीजनिंग भी तैयार करना है, साथ में आपको टाइपिंग भी करनी है। तो समय नहीं है आपके पास, आज से ही लग जाइए। टीम इसके लिए बिना किसी देरी किए हुए, क्योंकि जैसे ही बच्चे, मैं आपको बता दूं कि ये किसके लिए, किन के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। अभी अभी आप इलाहाबाद हाई कोर्ट का पेपर दे के आए हो, तो जो बच्चे उन उसमें सिलेक्शन नहीं हो पाया है उसके उनके लिए तो आर ओ आर ओ जो दे के आए हो बहुत जबरदस्त है, क्योंकि आप टाइपिंग ऑलरेडी करके आए हो। दूसरी बात, आपको वो नॉलेज पहले से है। दूसरी यहाँ पे जो यूपी एएसआई वाले बच्चे हो, इनके लिए बहुत ही अच्छा चांस आ गया है। UPPCL में काफी ट्रांसपेरेंसी से भी पेपर होता है, बहुत कम समय में होता है, तो ये भी दिमाग से निकाल देना कि इसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट जैसा ऐसा कुछ होगा। बाकी मैं पहले से कुछ नहीं कह सकता हूं, ये बात आप भी जानते हो, बट मैं आपको डिमोरलाइज नहीं कर रहा हूं, इतना मैं आपको बोल रहा हूं कि UPPCL में पेपर जो होते हैं वो अच्छे, चाहे आपके टीजी जो टेक्निकल ग्रेड वाले होते हैं, हर में पारदर्शिता के साथ हर बार पेपर हुआ है और इस बार भी यही उम्मीद जताई जा सकती है। तो इनके लिए तो बहुत ज्यादा है। यही नहीं, जो भी आप टाइपिंग जिनको भी आता है वो बच्चे फॉर्म जरूर भरो और अपनी तैयारी स्टार्ट कर दो। हम आपके लिए क्या कर सकते हैं बच्चों, हमेशा की तरह एक बात तो जानते हो कि टीम Pariksha Plus हमेशा ऐसे जितने भी कोर्स जहां पे किसी बच्चे जो अन्य संस्थान होते हैं वो क्या कहते हैं, अन्य संस्थान वाले बोलते हैं भाई उनके पास ऐसी कोई वैकेंसी जिसमें हजारों की संख्या में चालीस पचास हजार बच्चे होंगे, वो वो बैच चलाते हैं। बट टीम Pariksha Plus कभी ऐसा नहीं देखती, आपके हित में देखती है कि जो बच्चा हमसे जुड़ा हुआ है, एक वैकेंसी उसके लिए आई है, तो हम उसके लिए क्या योगदान दे सकते हैं कि इस बच्चे का कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाए और उसकी जिंदगी एक रास्ते पे आए। तो टीम Pariksha Plus फिर से इस बार UPPCL का अब ये बैच चलाने जा रही है। आप इसका रजिस्ट्रेशन आज से ही चालू हो गया है, आप Pariksha Plus ऐप डाउनलोड कर लो, वहां पे रजिस्टर कर सकते हो। जो शुरुआत में हमारे बच्चे हैं, जैसे इलाहाबाद हाई कोर्ट में हजारों की संख्या में आवेदन जिसमें रजिस्टर किए थे कोर्स में, पेड कोर्स में, ऐसे ही एएसआई में हजारों की संख्या में किए थे। तो मैं उनके लिए बता दूं कि जो बच्चे हैं उनके लिए अभी शुरुआत में जो मुझसे हो सकता है बच्चों वो मैं आपसे करूंगा लगभग अस्सी परसेंट का, अस्सी परसेंट मैं आपको जो पुराने बच्चे हैं अस्सी परसेंट ऑफ कर दूंगा, ठीक है, इतना मैं आपके लिए कर सकता हूं। बाकी जो हो सकता है ये तीन हजार का बैच निकाला जाएगा, बट जो आप शुरुआती हो मुश्किल से पांच दिन ये चल पाएगा, उसके बाद ये ऑफर खत्म हो जाएगा। तो ये अभी आपको पांच सौ निन्यानवे रुपए में अवेलेबल हो जाएगा, ये आप समझिएगा पांच सौ निन्यानवे रुपए में बैच अवेलेबल हो जाएगा। कंप्यूटर भी पढ़ाया जाएगा। मैं आपको थोड़ा सा डिटेल अगर दे दूं इसमें तो क्या क्या आपको मिलेगा। इसमें आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, लाइव क्लासेस का साथ उसी का रिकॉर्डेड फॉर्म भी मिल जाएगा कि आप कभी भी कितनी बार भी देखो। लाइव क्लास और रिकॉर्ड क्लास देखने के बाद आपको इसमें सारे बहुत विधिवत नोट्स दिए जाएंगे। बैच के बारे में मैं आपको अलग से भी एक वीडियो बना दूंगा, ये वीडियो वरना थोड़ी ज्यादा लंबी हो जाएगी। और यही नहीं, पूरी बाकी स्ट्रेटजी, कहां पे क्या दिक्कत होना होता है, सारी चीज आपको एक एक चीज करके यहाँ पे बताई जाएगी, तो उसके लिए निश्चिंत रहो। अभी आपका ऑफर चल रहा है, Pariksha Plus ऐप आज ही डाउनलोड करो अगर आप नहीं डाउनलोड किए हो, और आज ही को से रजिस्टर कर लो। बाकी सारी जानकारी लेके एक एक करके कि क्या इसमें जरूरी है क्या नहीं, पूरा एफएक्यू के माध्यम से आपको वीडियो दे दी जाएगी। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार आपका।